नम्सकार, क्रांती औरेसा में आपका स्वागत है पसीने वाली बफू हाई रबारे नास पीटी पसीने बहा बहा के पूरे घर में पसीने की बाड़ को बुलावा दिया है तुने अरे तुम मैं क्या करू माजी, आप भी बताओ अरे भगवान सा गुहार लगाओ के उठा ले मुझे ये कहानी है अक्षरा की जिसे शादी के पहले से बहुत पसीना आता है फिर चाहे वो गर्मी हो या बरसाद हो या फिर ठंड हो शादी तो जैसे तैसे हो जाती है अक्षरा के पती रनवीर को ये बात पता नहीं होती कि अक्षरा को इतना ज्यादा पसीना आता है और नाहीं उसकी साथ कौशलिया और ससुर ब्रीज मोहन को पता था लेकिन वक्त के साथ साथ कुछी दिनों में अक्षरा के पसीने से सभी को काफी दिक्कत होने लगती है तो चली होते हैं रूबरू इस पसीने वाली पहु से बहु आरे ओ अक्षरा बहु कहा मर गई क्या हुआ माजी बोले अक्षरा पसीने से लदी हुई थी और उससे पहुत ज़्यादा गंदी बद्बू आ रही थी जिससे सभी अपने नाग पर हाथ रख लेते हैं अए रबाओ इतनी गंदी बद्बू तो गट़की भी नहीं आती है सीरियोसली यार अक्षरा तुमारे पसीने की बद्बू दूर दूर तक आ रही है तो मैं किसी बरफिली इगलू में बैटकर खाना नहीं बना रही हूँ इतनी गर्मी है दो मिनिट गेस की सामने खड़े रहो तो पूरा पसीने से ना लेते हो आप इतनी भायंकर गर्मी है अगर इतनी प्राब्लम है तो लगा लो ना रसोई में भी इसी अहां लगा लेते हैं वैसे भी तेरे माई के वालों ने हमें ट्रैक भरके नोटों की गड़ी जो दी है हैं क्यों बात करती है मैं भी चूला चौका कर चुकी हूँ लेकिन इतना पसीना मुझे तो कभी नहीं है ऐसे ही एक दिन कवशिला देखती है कि खाना बनाते समय अक्षरा की माथे का पसीना टपक कर कणाई में गिर रहा है अरबो अरे करम जलियों की महारानी ये दख दख ये तेरे पसीने की टंकी का लिकेज बहके अब हमारे खाने में भी टपक रहा है अब अपना खारा पानी तो नमक के तोर पर इस्तिमाल करेगी क्या हमारे खाने में माजी मैंने जान मुझक का नहीं किया है और रही बात पसीने की टपक में की तो इसी बहाने ये घटे की सबजीना और भी नमकीन और स्वादिश्ट हो जाएगी मेरे पसीने की मिलावट से ची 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 मैं जानी हूँ बातरूम क्योंकि मुझे तो तेरी बातों को सुनकर और ये खाना देखकर उल्टी आ रही है आज तो कुछ नहीं पकाएगी आज हम तिनों तुझे छोड़कर बसंत भोज नाले चले जाएगे तो अकेले ही चकते बैट अपने पसीने से भर हुए ये बेंचन अगले दिन जब रनवेर दफ्तर से घर आता है तब ही वो अपने कमरे में अक्षरा से कहता है अक्षरा? कल बस की वाइफ का बर्डे है इसलिए उन्होंने हमें खास न्याता दिया है तो तुम और मैं कल पार्टी में जाएंगे मैं ब्लैक कोट पैनूँगा तो तुम ब्लैक साडी पैन लो ओके पती जी और कोई आदेश? नहीं नहीं आदेश नहीं लेकिन एक रिक्वेस्ट है वैसे तो पार्टी में एसी होगी लेकिन फिर भी ना तुम पूरी पर्फियूम की बॉटल को अपने उपर छिड़क के ही चलना एक क्या मैं तो कहता हूँ अब पाँच चाहे बॉटल को छिड़क लो ना क्योंकि अगर किसी ने तुम्हारे पसीने की बद्बो को सोंग लिया ना तो फाल तुम्हें सीन क्रियेट हो जाएगा माँ पर ठीक है मू टेड़ा करके अक्षरा जवाब दीती है ठीक है लगा लूँगी खुश अगले दिन पाँटी के लिए अक्षरा सच में पाँच पर्फियूम की बॉटल को अपने उपर छिड़क कर सच धच के रनवीर के साथ पार्टी में चली जाती है पार्टी में ऐसी थी इसलिए पहली के 15 से 20 मिनिट तो कुछ भी नहीं हुआ लेकिन उसके बाद से जो अक्षरा को पसीने छुटने शुरू हुए कि बस वो पसीने से भी करगिली होती ही जा रही थी और उसकी बहुत गंदी बद्बू भी आने लगी जिसको सुंकर पार्टी की गेस्ट आपस में बात कने लगे अरे ये इतनी गंदी बद्बू कहां से आ रही है शायद किसी के जुरावों के गंदी बद्बू है जुरावे नहीं मामला कुछ और ही है जनाप इतनी बड़ी फाइव स्टार पार्टी में पता नहीं कहां से गुजगया कोई गटर का कीड़ा तबी रनवीर अक्षरा को धीरी से कहता है तुम्हें कहो थो नो परफ्यूम, पाउडर और साबून से दस बार नहा न लेकिन तुम्हें तो पता है न कि मुझे पसीने छूटते ही है चाहे कितना भी कुछ भी करलू और उनकी ये बात बगल में खड़ी एक बुड़ी आरत सुन लेती है और वो बबाहल मचा देती है हरे बापरे ये गंदी महग तो यहां से आ रही है रनवीर की बीवी से देखो तो पूरे कपड़ी भी गए इसके पसीने से सबी रनवीर और अक्षरा पर बहुत अस्ते हैं रनवीर घर जाने की बाद अक्षरा को खुब डाटता है मिलादीना पानी में मेरी पूरी मैनद से कमाई हुई इजट अरे अक्षरा बहु किस मिट्टी की बनी हो तो जो पसीने का ज़रना बैता ही रहता है तुम्हारे बतन से बारा मैने और चौवी सो घंटे नान स्टोप अरे अभी तो इस कल्मुहे के कलेज़को ठंडक पड़ी होगी लोगों के कुंडले में मारकेश दोश होता है लेकिन हमारी बहु की कुंडली में पसीना दोश है अक्षरा को अपने सिसुराल वालों की बाते सुनकर बहुत बुरा लगता है लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कहती और अपने पसीने बहने को अपनी गलती मान कर चुप रह जाती है दिन बीचते जाते हैं गर्मी का प्रकोब बढ़ते जाता है और अक्षरा के लिए गर्मी और भी बड़ी मुसिबत बन जाती है उसे पसीने से पूरे हाथ, पाउ, गले, चेहरे और बदन पर घमोरी आ जाती है जिसके कारण उसे खुब जलन मैसूस होती है आँ, बहुत जलन हो रही है माजी ने एसी का रिमोट भी छुपा के रखा है इसलिए ताकि मैं एसी ना लगाऊं और बिजली का बिल पच्चा है मम्मी जी बहुत आग लग रही है अक्षरा जाकर बाल्टी भरपानी अपने आप पर डाल दीती है तब जाकि उसे थोड़ी सी रहत मिलती है अक्षरा के पसीने से तंग आकर कौशलिया अब दिन रात घर में अगरबत्ती और अरोमा केंडल जलाती अच्छा हुआ जो रनवीर नहीं है खुश्बु वाली मौमबत्तिया ला करती इनसे हर जगा अच्छी महका रही है हाँ कौशलिया बड़ी अच्छी सुगंद है अगरबत्तिया और मौमबत्ति दोनों की भी लेकिन तभी वहाँ पर बाजार से सामान लाकर पसीने से लदी हुई अक्षर आ जाती है और उसके पूरे बदन से बद्बु आ रही थी और बाल तो पूरे पसीने से भीग गए थे और फर्ष पर पसीने की बूंदे भी टपक रही थी और ये बद्बु इतनी तेज होती है कि मौमबत्ति और अगरबत्ति की महक को फेल कर देती है हायो रबा आ गई करमजली इसके बदन के पसीने ने तो इतनी महकि सुगंद वाली मौमबत्ति और अगरबत्ति के खुश्पू के दाद भी खट्टे कर दिये बाहर इतनी भीशन गर्मी है मम्मी जी ऐसा लग रहा है मानो हम किसी ओवन में बंद हो गये हो और केक की तरह बेग हो रहे हो दिन बदिन अक्षरा का पसीना दिश्वार कर देता है सब का जीना कभी वो सोते समय पूरे बेट के साथ साथ साइड में रखे हुए रनवीर की इंपोर्टन फाइल्स को अपने पसीने से भिगा देती तो कभी वो गर्मी से अपने बालों में हुए जूओं को गलती से खाने में मिला दीती हायो रब्बा, आज तो हादी हो गई खाने में जूए अक्षरा बस बहुत हुआ, अब और नहीं अब तुम सीधा अपना बैक पैक करो और अपने माई की शिफ्ट हो जाओ बिल्कुल सही कहा रहा है रनवीर अक्षरा रोने लगती है और कहती है ठीक है मैं चली जाती हूँ फिर कभी इस घर की दहलिश पार नहीं करूंगी बाई अक्षरा रोन्दी सूरत लिए घर से निकल जाती है शाम में जब रनवीर अक्षरा के माई के फोन लगाता है तब उसे पता चलता है कि अक्षरा तो अब तक घर गई ही नहीं इस बाद को सुनकर रनवीर कौशलिया और ब्रीज मोहन तीनों डर जाती है और चिंता ग्रस्त हो जाती है आयो रब्बा आप कहा डूंड है हम अक्षरा बहु को मुझे एक जगह पता है ममी जब भी अक्षरा का mood off होता है तो वो वहीं पर जाकर बैठती है रनवीर कौशलिया और ब्रीज मोहन तीनों एक नदी के किनारे जाते हैं जहां रात के अंधिरे में अक्षरा नदी की साइट की बेंच पर बैठे हुए बिलक बिलक कर रो रही थी रनवीर तुरन जाकर अक्षरा के गले लग जाता है और उससे तीनों माफी मांगते हैं अक्षरा हमें माफ कर दो तुम्हें पसीना आना नैचरल है लेकिन तुम जान बुच कर नहीं करती हो ये और हमने तुम्हें गुस्से में क्या-क्या नहीं कहा हाँ अक्षरा बहु प्लीज माप कर दे बेटा तेरे इस पसीने को न मैं यों मिंटों में चुटकी बजा कर आयुर वेदिक और घरेलू उपायों से भगा दूँगी तु देखना बेटा हाँ और अगर उससे भी ना होए तो मेरे पहचान में मेरा एक डॉक्टर तोस्त है तुम्हारे इस पसीने की तकलीफ का हम सब मिल कर डट कर सामना करेंगे थैंक यू देर सही सही आप लोगों को मेरा दर्ट समझ में तो आया मैं बहुत लग्यू हूँ कि मुझे आप जिसे सिसराल वाले मिले इस तरह सिसराल वाले आयरवेदिक उपायों से अक्षरा के पसिने की तकलीफ को मिटा देते हैं और अब उसे मामुली पसिना ही आता है और वो एक सुखी और चैन भरी जिंदगी बिताने लगती है